दोस्तों, बहुत सारे लोगों को आपने सुना होगा कि पेट में गैस बन गई है, पेट बहुत ज़्यादा फूल गया है, एकदम से बैठने में प्रॉब्लम, उठने में प्रॉब्लम, बोलने में प्रॉब्लम, कच्ची डकार आती है। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं ये मत खाओ वो मत खाओ, तो हमें अपने खाने पे भी कंट्रोल करना पड़ता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा चटपटा सा इलाज लेके आई हूँ जिससे आपको ज़रा सा भी कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी और आपके जो पेट फूलने की जो समस्या है उसमें भी आराम आएगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि अगर आपको गैस बनती है या फिर आपको पेट फूलता है या फिर पेट से संबंधित आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो ये वीडियो आपके बहुत ही ज़्यादा काम की है। वीडियो अच्छी लगे तो उन लोगों को ज़रूर बता देना और शेयर कर देना इस वीडियो के बारे में जो लोग इस परेशानी से जूझ रहे हैं। तो आज मैं लेके आई हूँ एक ऐसे चूर्ण का जो रेसिपी है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत आसान है। आपको कोई भी चीज़ घर से बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें आपको घर में मिल जाएंगी और बहुत ही बहुत ही दो से तीन मिनट में बन जाने वाला ये आ, है चूर्ण आपका, जो कि इतना ज़्यादा कारगर है कि मैं क्या बताऊं आपको। इसके लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं, आप एक से दो चम्मच जितना आप क्वांटिटी में बनाना चाहें उसी हिसाब से ले लें। तो इस प्रिकॉशंस में मैंने लिया है मैंने लिया है अजवाइन, काली मिर्च और मेथी। ये मैंने ली है कुछ हींग और ये मैंने लिया है जिंजर पाउडर, यानी कि जो सौंठ होती है वो उसका पाउडर लिया है मैंने, पिसा पिसाया है। अगर आपके पास ये पिसा पिसाया नहीं है तो आप चाहें तो जो हमारे घर में अदरक होती है उसको सुखा के आप पीस सकते हैं। और उसके बाद मैंने ले लिया है काला नमक। इन सब चीज़ों को आपको कोई रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भूनने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं तो ये जो मेथी दाना है ये हल्का सा भून सकते हैं, वैसे अगर आप चाहते हैं तो, वैसे इसकी भी ज़रूरत नहीं है। इसको आप मिक्सी में अच्छे से बारीक पीस लें और कुछ इस तरीके से जो पाउडर है उसको बना लें। अब इस पाउडर को किसी एयर टाइट डिब्बे में जिसमें हवा ना आसपास हो तो आप इसको भर के रख दें और सुबह और शाम को आपको एक चम्मच लेना है गुनगुने पानी के साथ। जी हाँ, इसको आप गुनगुने पानी के साथ जब लेंगे, पहली बात तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा और स्वादिष्ट लगता है। आपके पेट के लिए ये रामबाण है। ये जो रेसिपी है ये मेरी मम्मी की है, मेरी मम्मी इसको बना के मेरे पास भेजती हैं। तो ये ख़त्म हो गई थी तो मैं अपने आ, मम्मी के, मतलब जो मेरी सासू माँ है उनके लिए बना रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी रेसिपी शेयर की जाए। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो अप्रिशिएट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.